आप UAE में बिना स्पॉन्सर के जाना चाहते हैं? आपको बता दें कि तीन ऐसे visa हैं जो आपको UAE में बिना स्पॉन्सर के एंट्री दिला सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं Gulf Pedia. यदि आप संयुक्त अरब अमीरात में लंबे समय तक निवास करने के विकल्पों पर विचार कर रहे हैं या दूर से काम करने के लिए देश में हस्तांतरित करना चाहते हैं तो प्रवासियों के पास प्रायोजक के बिना रहने और काम करने का विकल्प है। यानी कि आप तीन, ये तीन जो स्पेशल visa है उसके माध्यम से बिना स्पॉन्सर के भी आप यहाँ रह सकते हैं। UAE कामकाजी व्यक्तियों के लिए तीन प्रकार के visa है जो सेल्फ स्पॉन्सरशिप प्रदान करता है। तो चलिए बारी-बारी इसके बारे में बताते हैं। पहला है ग्रीन visa. ग्रीन visa संयुक्त अरब अमीरात में पाँच साल का निवास परमिट है जिसके लिए प्रायोजक की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि स्पॉन्सर की जरूरत नहीं होती है। कुशल कर्मचारी, फ्रीलांसर और निवेशक ग्रीन visa के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स है जिसको उन्हें कंप्लीट करना पड़ता है। UAE के अनुसार ग्रीन visa के लिए आवेदन करने के लिए कुशल कर्मचारियों को चार शर्तों को पूरा करना होता है। पहला, एक वैध संयुक्त अरब अमीरात रोजगार अनुबंध। दूसरा है मानव संसाधन और अमीरात मंत्रालय के अनुसार पहले, दूसरे या तीसरे व्यावसायिक स्तर में वर्गीकृत हो। इसे पढ़कर व्यवसाय के स्तर के बारे में और जानें। वहीं तीसरा है स्नातक डिग्री या जॉब से रिलेटेड डिग्री आपके पास होनी चाहिए। चौथी रिक्वायरमेंट है कि आपकी प्रति माह जो सैलरी है वो पंद्रह हजार दिरहम की होनी चाहिए। वहीं एक ग्रीन visa धारक के रूप में कुछ अन्य लाभ है जिसका आप आनंद उठा सकते हैं। वह यह है कि आप संयुक्त अरब अमीरात में पहली डिग्री वाले रिश्तेदारों जैसे कि अपने भाई बहन, बच्चे या माता पिता को प्रायोजित कर सकते हैं और बाद में संयुक्त अरब अमीरात से बाहर निकलने के लिए छः महीने की छूट अवधि भी प्राप्त कर सकते हैं। आमतौर पर निवासियों के लिए यह छूट नहीं होती है, ये कम अवधि की होती है जो महज तीस दिनों की है। सेल्फ स्पॉन्सरशिप व्यक्ति या फ्रीलांसर ग्रीन visa के लिए तभी आवेदन कर सकता है जब वे इन तीन आवश्यकताओं को पूरा करता हो। पहला, अमीरात मंत्रालय से फ्रीलांसर परमिट ले। दूसरा, स्नातक की डिग्री यानी ग्रेजुएशन की डिग्री या विशेष डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना चाहिए। तीसरा है आय का प्रमाण, पिछले दो वर्षों के लिए न्यूनतम तीन लाख साठ हजार दिरहम या अन्य मुद्रा में समकक्ष हो। वहीं बढ़ते हैं हम अपने दूसरे visa की तरफ जो है गोल्डन visa. यदि आप लंबी अवधि के लिए निवास विकल्पों को तलाश रहे हैं, गोल्डन visa प्रवासियों को 10 साल के visa पर बिना स्पॉन्सर के UAE में रहने, काम करने, अध्ययन करने की अनुमति देता है, लेकिन ये सिर्फ टैलेंटेड लोगों को ही देता है। इसके लिए आपको डॉक्टरी या नर्स की डिग्री होनी चाहिए या फिर कॉलेज में स्नातक, निवेशक, उद्यमी, वैज्ञानिक, मानवीय कार्यकर्ताओं जैसे व्यक्ति ये visa ले सकते हैं। गोल्डन visa के लाभ।
बिना किसी सीमा के पति पत्नी, बच्चों और सहायक कर्मचारी सहित परिवार के सदस्यों को आप प्रायोजित कर सकते हैं। वहीं गोल्डन रेजिडेंसी को वैध रखने के लिए UAE के बाहर रहने की अधिकतम अवधि पर कोई प्रतिबंध नहीं है। गोल्डन visa आवेदकों को छह महीने का ई visa प्रदान करता है, जिससे उन्हें गोल्डन visa जारी करने की प्रक्रिया पूरी करने के लिए पर्याप्त समय मिल जाता है। परिवार के सदस्यों को उनके परमिट की अवधि के अंत तक गोल्डन visa के मूल धारक की मृत्यु की स्थिति में संयुक्त अरब अमीरात में रहने की अनुमति है। अगला है virtual work residence visa. UAE के बाहर कार्यरत विदेशी वर्चुअल वर्क visa पर वैध रूप से यहां रह सकते हैं। एक साल का visa उन्हें सेल्फ स्पॉन्सरशिप के तहत संयुक्त अरब अमीरात में प्रवेश करने और visa के साथ जरूरी नियम और शर्तों के अनुरूप काम करने की अनुमति देता है। यदि आप Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah या फुजैरा से दुरुस्त रूप में काम करने की योजना बनाते हैं तो आपको आईसीपी के माध्यम से visa के लिए आवेदन करना होगा और कुछ शर्तें हैं जिनको आपको पूरा करना होगा, जैसे साबित करें कि आप संयुक्त अरब अमीरात के बाहर किसी संगठन के लिए दूर से काम करते हैं। इसके साथ ही बारह हज़ार आठ सौ तिरपन दहरम की मासिक आय प्राप्त करते हैं या किसी भी अलग मुद्रा में आपकी जो आय है वो इसी के बराबर होनी चाहिए, यानी कि भारतीय मुद्रा में यह दो लाख छियासी हज़ार दो सौ चौरानवे रुपये होती है। ये तमाम जानकारी उम्मीद है आपको पसंद आई हो। बने रहिए ऐसी तमाम जानकारियों के लिए Gulf Pedia पर।